मुंबई में 26 नवंबर 2011 जैसा हमला अब आसान नहीं, लाखों CCTV में कैद हो जाएंगे आतंकवादी, जाने कितना बदली माया नगरी। 26 नवंबर 2011 को मुंबई पर हुए आतंकवादी हमले को 15 साल हो गए हैं। मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है और दुनिया के महत्वपूर्ण शहरों में से एक है। आतंकवादियों ने पिछले डेढ़ दशक में हालांकि कई बार मुंबई में आतंकवादी हमले की साजिश रची, पर मुंबई पुलिस में कई अधिकारियों का मानना है कि अब 26 नवंबर 2011 मुंबई में दोहराना आतंकवादियों के लिए इतना आसान नहीं है। एक अधिकारी के अनुसार 26 नवंबर 2011 के मुंबई हमले से पहले मुंबई में गिने चुने CCTV थे। अब पूरे शहर का एक एक कोना CCTV कैमरों से कवर है। कुछ CCTV सरकार ने लगाए हैं, बाकी प्राइवेट लोगों ने। एक सर्कुलर निकालकर सरकार ने दुकानदारों, प्राइवेट व सरकारी कंपनियों व हाउसिंग सोसाइटी के मैनेजमेंट से कहा था कि वे अपने यहाँ जितने भी कैमरे लगाएं, बस इस बात का ध्यान रखें कि एक CCTV कैमरा का मुंह सड़क की तरफ से जरूर होना चाहिए। इस पुलिस अधिकारी का कहना है कि इतनी लाखों की संख्या में CCTV लगाने का बहुत सकारात्मक असर पड़ा है। पुलिस कंट्रोल रूम में सरकार द्वारा लगाए गए CCTV का सीधा एक्सेस रहता है, इसलिए पुलिस कंट्रोल रूम से हर वक्त मुंबई के हर प्रमुख और प्रतिष्ठित स्थान को मॉनिटर किया जाता है। इससे वारदात से पहले ही ज्यादातर मामलों में प्रिवेशन हो जाता है। यदि कोई बड़ी वारदात हो गई तो मुंबई और देश की हर बड़ी एजेंसी जांच में लग जाती है और इन्हीं CCTV फुटेज से आरोपियों को ट्रैक कर लेती हैं। कई मामलों में तो पाँच से छह घंटे के अंदर ही। इसलिए कुछ आतंकवादियों को अब पता है कि मुंबई में 26 नवंबर 2011 को दोहराना बहुत आसान नहीं है। पहले से बेहतर इंटेलिजेंस। 26 नवंबर 2011 के बाद मुंबई में बेहतर इंटेलिजेंस पर भी खासा काम हुआ है। पहले मुंबई में एटीएस की सिर्फ एक यूनिट थी, काला चौकी। अब देश की आर्थिक राजधानी में एटीएस की कई और यूनिट्स भी बनाई गई हैं। अब मुंबई में नागपाड़ा, जुहू, चारकोप, विक्रोली के साथ थाने और नवी मुंबई में भी एटीएस की यूनिट्स है। इसके अलावा पुणे व राज्य के कई कुछ क्षेत्रों में भी यूनिट्स खोली गई हैं। हर पुलिस स्टेशन में भी एंटी टेरर सेल एटीसी खोला गया है। अभी तक स्पेशल ब्रांच स्पेशल ब्रांच ही इंटेलिजेंस इकट्ठा करने का मुंबई में काम करती थी। अब एटीसी को भी यही काम दिया गया है। एटीसी के लोग ज्यादातर अलग-अलग होटलों में जाते हैं और वहां आने वाले विदेशी नागरिकों के पासपोर्ट की डिटेल होटल के रिसेप्शन काउंटर से लेते हैं ताकि आए हुए विदेशियों की गहराई में पड़ताल की जा सके। एटीसी में लंबे समय तक काम कर चुके एक पुलिसकर्मी के अनुसार हमारी टीम में कुल पांच लोग होते हैं, एक अधिकारी व चार सिपाही। हमारा खास फोकस खास तौर पर बांग्लादेश, पाकिस्तान, इराक, ईरान, सऊदी अरब व कुछ अन्य क्षेत्रों के लोगों के बारे में यह पता करना होता है कि वह किस काम से मुंबई आए हैं। बहुत से विदेशी मेडिकल वीजा पर आते हैं तो उनके मेडिकल पेपर्स चेक करते हैं, किन अस्पताल में उन्हें जाना होता है तो वहां से भी उनके बारे में जानकारी निकालते हैं। यदि किसी रिश्तेदार के यहाँ उन्हें रुकना होता है तो उस रिश्तेदार के बारे में भी डिटेल हम अपने इंटेलिजेंस से निकालते हैं।